जब आप गर्मियों के सीज़न में tamatar ki kheti कर रहे हैं तो गर्म हवाओं से बचाने या रोकने के लिए टमाटर के चारों तरफ गेंदा या मक्का को अवश्य लगा दें, जिससे तेज़ गर्मी में हवाओं या सूर्य के तेज़ किरण से कंट्रोल कर सकता है। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका Creativefarm में। दोस्तों, आज मैं आपको टमाटर की थ्री वैरायटी के बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, टमाटर की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए और फसल पर रोग व कीट का अटैक का भी, इसके लिए हमें मौसम के अनुकूल सही किस्मों का सही चुनाव करना होता है, यानी कि सही समय पर सही किस्मों का चुनाव करना अनिवार्य होता है। टमाटर की ढेर सारी हाइब्रिड किस्में हैं, अलग-अलग मौसम के हिसाब से उन्हीं किस्मों में से आज मैं आपको वीडियो में उन किस्मों दूंगा जो आपको लगानी चाहिए, जिनकी बुआई गर्मी में की जाती है। जब आप गर्मियों के सीज़न में tamatar ki kheti कर रहे हैं तो गर्म हवाओं से बचाने या रोकने के लिए टमाटर के चारों तरफ गेंदा या मक्का को अवश्य लगा दें, जिससे तेज़ गर्मी में हवाओं या सूर्य के तेज़ किरण से कंट्रोल कर सकता है। किसान भाइयों, इससे फूल ड्रॉप नहीं होता है, इसके कारण फल अच्छी तरह से लगते हैं। अब बात करें नंबर वन वैरायटी के बारे में। नंबर एक पर आती है Syngenta कंपनी की सानो बत्तीस इक्यावन वैरायटी है। इस वैरायटी से फल का अच्छा उत्पादन होता है और यह वैरायटी Hybrid Variety है। बात करेंगे पहले फल की तुड़ाई के बारे में, तो यह वैरायटी साठ से पैंसठ दिनों में तुड़ाई के लिए तैयार हो जाती है। इसके फलों का आकार गोलाकार का होता है, जिससे बाज़ार में अच्छा मुनाफा मिलता है। अब बात करेंगे टॉप सेकंड वैरायटी, तो Seminis कंपनी की Anshal के नाम से आती है। इसके फलों का आकार अंडा की आकार की तरह होते हैं, इसके कारण यह अत्यधिक मजबूत होते हैं। वह गर्मी के प्रति सहनशील भी होते हैं और यह Hybrid Variety है। और अब बात करेंगे टॉप 3 वैरायटी, जो Syngenta कंपनी की Abhinav वैरायटी है। इसके भी फल अंडा की आकार की तरह होते हैं। यह वैरायटी काफ़ी लंबे समय तक उत्पादन देती है। इसकी पहली तुड़ाई साठ से पैंसठ दिनों में कर ली जाती है। तो किसान भाइयों, यह तीन किस्में रही, जो वैरायटी अच्छी लगे उस वैरायटी को लगा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान। दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल में एक हज़ार सब्सक्राइब भाई लोग जल्दी से कंप्लीट करवा दो। आप सभी लोगों का आभार रहेगा। धन्यवाद।